Hello friends, welcome back to my channel, this is Subhashish. Last video जितने लोगों ने नहीं देखा है मैं एंड स्क्रीन के अंदर वो वीडियो डाल दूंगा क्योंकि वो इसी के रिलेटेड है। कल मैंने आपको पोजिशनल ट्रेड कैसे करेंगे उसके ऊपर एक कॉन्सेप्ट बताया था। आज हम लोग उसके अंदर देखेंगे, आइडेंटिफाई करेंगे किस तरीके से ट्रेड बिल्डअप हो सकता है, कौन से कौन से स्टॉक आप लोग ट्रेड कर सकते हो। और अभी तक मैं ये उम्मीद कर रहा हूँ आप लोग कुछ नहीं तो अपने स्टॉक वॉच लिस्ट के अंदर कुछ स्टॉक आइडेंटिफाई किए होंगे, क्रॉस चेक किए होंगे, थोड़ा बहुत एफर्ट्स आप लोगों ने डाले होंगे। अभी हम लोग थोड़ा सा देखते हैं और हिट the like button. इतने लोग वेट कर रहे थे ये वीडियो के लिए सो that और आपका एनालिसिस क्लियर हो। देखो ये एक दिन का प्रोसेस नहीं है, आपको पता है। अभी हम लोग क्या करेंगे, मैं आपको बहुत सारे टिप्स बताने वाला हूँ। कल भी मैंने बताया था। हम लोग अभी कुछ stocks आइडेंटिफाई करेंगे और उसको मॉनिटर करेंगे। एंट्री मिलता है तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा एक क्वांटिटी, भले आप एक क्वांटिटी में ट्रेड कर सकते हो, ज़्यादा क्वांटिटी लेने का जरूरत नहीं है, या फिर आप उसको पेपर ट्रेड कर सकते हो, देख सकते हो किस तरीके से वो चल रहा है। तो चलिए पहले स्टॉक के ऊपर हम लोग चलते हैं डायरेक्टली। कल का कॉन्सेप्ट आप लोगों को याद होगा, हम लोग इधर सपोर्ट के लाइन के आसपास जब आएगा मार्केट तब हम लोग इसको बाई करेंगे। अगर पॉजिटिव कैंडल दिखता है, अगर ये ब्रेकआउट दे दिया है, रेजिस्टेंस पहले हुआ करता था, ब्रेकआउट दे दिया है और इस पॉइंट पे आएगा तो हम लोग इसी पॉइंट पे सपोर्ट की तरह इसको बाई करेंगे। एक टेक अवे पॉइंट मैंने आप लोगों को बताया था, इस पॉइंट के ऊपर अगर आप लोग समझ गए तो आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। पॉइंट मैंने आपको बताया था, कभी भी कोई स्टॉक अगर आप ट्रेड कर रहे हो स्टॉक के अंदर स्पेसिफिकली, ये मैंने देखा हुआ है पाँच से दस परसेंट जब तक ये करेक्शन नहीं आता तब तक ये रेजिस्टेंस की तरह आप लोग मान नहीं सकते। यहाँ पे जैसे ये बहुत बड़ा करेक्शन नहीं है, अगर करेक्शन बहुत बड़ा है तो ही हम लोग उसको रेजिस्टेंस की तरह मानेंगे। I hope ये पॉइंट आपको समझ में आ गया हो। इतने लोग नहीं देखे हैं वीडियो, कल का वीडियो देखेंगे तो आपको ईजी रहेगा। अभी अगर हम लोग डेली चार्ट के अंदर रिलायंस देखेंगे, आपको यहाँ पे एक अच्छा खासा ब्रेकआउट होते हुए दिख रहा होगा। समवेयर अराउंड मैं अगर एग्जैक्टली यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करता हूँ तो आपको ईजी रहेगा। समवेयर अराउंड 2040 के आसपास एक ब्रेकआउट दिया है, बहुत अच्छा। लास्ट स्विंग से ये एक मोर देन पाँच दस परसेंट मूव किया है, तो हमारे लिए एक अच्छा सपोर्ट यहाँ पे था और ये एक रेजिस्टेंस ब्रेकआउट दिया है, तो इसी लेवल के आसपास, और मार्केट कंटिन्यूसली चार दिन गिर रहा है तो अभी एक बहुत अच्छे स्टेज पे यहाँ पे ये दिख रहा है। हम लोग अभी डायरेक्टली ट्रेड के अंदर जंप नहीं करेंगे, हम लोग अभी वेट करेंगे। 2040 से लेकर ये जो 70 का रेंज है, इसके अंदर अगर एक बुलिश कैंडल बन जाता है तो हम लोगों के लिए stop loss रेडी हो गया। एंट्री इसके ऊपर हम लोग कर लेंगे। ये जो कैंडल बना होगा बुलिश कैंडल बना होगा, या फिर कोई भी अगर ग्रीन कलर का कैंडल यहाँ पे बने उसके हाई पे हम लोग एंट्री ले लेंगे। जब ये क्रॉस करेगा उसका लो हम लोग का stop loss रहेगा। इसका मतलब हम लोग अभी वेट करने वाले हैं, मार्केट फॉर्मेशन करने दीजिए। तीन चार दिन नेगेटिव हो चुका है तो चांसेस are very high यहाँ पे आपको एक पॉजिटिव कैंडल देखने मिले। तो हम लोग भी वेट कर रहे हैं, ये एक सपोर्ट एरिया है तो इसी पॉइंट के आसपास फिर हम लोग इसको बाय करेंगे। ये एक ट्रेड आप लोग का बनने वाला है, तो इसके लिए मैंने आप लोगों को ये पॉइंट आउट किया है।
कितने लोगों ने ये वाला स्टॉक ऑलरेडी फाइंड आउट किया था? अगर आप लोगों ने ये वाला स्टॉक ऑलरेडी फाइंड आउट किया है तो वेरी गुड, आप लोगों का एनालिसिस और एनालिसिस मैच कर रहा होगा। एक पॉइंट मैं आपको बताता हूँ, देखिए बहुत सारे स्टॉक है, मैं आपको मोस्ट प्रोबेबल जो हो सकता है, क्योंकि कंटिन्यूसली चार दिन गिर रहा है, निफ्टी थोड़ा सा भी पॉजिटिव कैंडल बना सकता है, सपोर्ट के आसपास है, तो ये अगर टर्न अराउंड करता है तो रिलायंस भी एक अच्छे मोमेंटम में जा सकता है। नेक्स्ट स्टॉक है विप्रो। अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पे एक ब्रेकआउट दिया था, करेक्ट, अभी करेंटली एक ब्रेकआउट लेवल पे ट्रेड कर रहा है कंटिन्यूसली फोर फाइव डेज इसने भी एक डाउनफॉल आया है, तो इसका मतलब हम लोग बस अभी वेट करेंगे। एक एनालिसिस मैंने आपको बताया था, अभी हम लोग डॉट्स कनेक्ट करेंगे। देखिए सिंपल, मैं आपको बार बार एनालिसिस में बताता हूँ, अगर एफ एन ओ स्टॉक के अंदर तीन चार पाँच दिन से अगर गिरावट आ रहा है तो ये रिवर्सल आ सकता है, वो एक कॉन्सेप्ट आप लोगों को पता है। अभी यहाँ पे हम लोग रेजिस्टेंस के आसपास ये अभी चेंज इन मोमेंटम करने वाला है। ये पॉइंट पे अगर बुलिश कैंडल बनता है और ये मोर देन फाइव परसेंट करे, मतलब अपसाइड मोमेंटम आया है, तो इसका मतलब हम लोग इसको सपोर्ट की तरह देख सकते हैं। ये पॉइंट पे अगर यहाँ पे बुलिश कैंडल बनाता है तो पहला डॉट हम लोगों को था, कंटिन्यूसली चार पाँच दिन ये गिरावट भी आया है, प्लस यहाँ पे सपोर्ट है, तो चांसेस है कि नहीं यहाँ से एक अप trend में ये कन्वर्ट हो जाए या फिर एटलीस्ट एक रिवर्सल दे दे। तो हम लोग वेट करेंगे। अभी यहाँ पे रेड कैंडल बन रहा है, हम लोग इसको ट्रेड नहीं करेंगे जब तक यहाँ पे ग्रीन कलर का कैंडल नहीं बनता। आई होप ये सारे पॉइंट आपको समझ में आ रहे हैं। मोस्ट इंटरेस्टिंग ये दो स्टॉक आप लोग रडार में रखिए। अगर यहाँ पे ग्रीन कलर का कैंडल बनता है, आपको किसी को कुछ पूछने का जरूरत नहीं है, इतना मैंने आप लोगों को सिखाया है। सिंपल, कोई भी ग्रीन कलर का कैंडल बनेगा इसी पॉइंट के आसपास, इसके हाई के ऊपर आप लोग बाय करोगे, लो आपका stop loss रहेगा। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊंगा इन द एंड के अंदर, लेकिन ये ट्रेड आपको समझ में आ गया होगा। अभी चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक देखते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है इंडिगो। ये तीन चार स्टॉक मैं आप लोगों को आइडेंटिफाई किया हूँ, दो स्टॉक बहुत ही अच्छे हैं। यहाँ पे इंडिगो, इंडिगो आपको पता होगा कुछ टाइम से मैं आपको Intraday में भी बाइंग करने के लिए दे रहा था और यहाँ पे एक रजिस्ट मतलब एक अच्छा खासा प्रॉफिट भी हो रहा है। लेकिन अगर हम लोग देखेंगे मार्केट यहाँ से नीचे आया था, ये जब रिवर्सल आ रहा था मैं इसी पॉइंट पे आपको बाई करने के लिए दिया था, लेकिन एक पॉइंट मैंने आपको बताया था यहाँ पे ये रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर सकता है और यही पॉइंट क्यों रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा, क्योंकि पाँच दस परसेंट अगर ये करेक्शन आया है तो ये जब रिवर्स जाएगा, इसीलिए मैंने आपको टारगेट, इतने लोग रेगुलर वीडियो देखते होंगे, मैंने आपको बताया था इसी पॉइंट के आसपास आप लोग उसका प्रॉफिट निकाल देना, क्योंकि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस की तरह काम कर सकता है। लोग गलती क्या करते हैं, मार्केट यहाँ से टर्न अराउंड हुआ है, लोग इसको रेजिस्टेंस की तरह मान लेते हैं। रेजिस्टेंस तब आएगा जब हम लोगों को सेलर्स दिखेंगे। सेलर्स इन द सेंस एक अच्छा खासा सेलिंग अगर आया होगा तो इसका मतलब ये हो जाता है कि नहीं सेलर वो लेवल डिफेंड कर रहे हैं, मार्केट में एक सेल ऑफ आया है, यहाँ पे थोड़ा बहुत profit booking आ सकता है, मार्केट ऊपर गया, थोड़ा सा वेट करेगा, फिर ये कंटिन्यू जा सकता है। लोग गलती यहाँ पे करते हैं और इसी के वजह से बहुत सारे ऐसे लीट होते हैं और उनको कभी सपोर्ट रेजिस्टेंस में सही टाइम पे ट्रेड करने के लिए मौका नहीं मिलता। लेकिन अभी आपको समझ में आ गया कब आप सपोर्ट रेजिस्टेंस ट्रेड करेंगे, कल का वीडियो देखने के बाद भी और आज। अभी अगर देखेंगे ये पर्टिकुलर सेम लेवल पे ट्रेड करें, हमारा काम क्या है, यहाँ पे अगर एक ग्रीन कलर का कैंडल बनाता है दैट टू एक क्लोजिंग, 1800 के ऊपर होना चाहिए। इसके नीचे अगर बनाता है ग्रीन कलर का कैंडल तो मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ, क्योंकि ये रेजिस्टेंस लेवल है, ये रेजिस्टेंस लाइन हम लोगों ने ड्रॉ कर दिया है, ये राउंड लेवल है, इसके लिए और इंटरेस्टिंग है। राउंड लेवल का कॉन्सेप्ट आप लोग धीरे धीरे वीडियो के अंदर सीख रहे हो। पहले आप लोगों ने कंटिन्यूस मोमेंटम के बाद रिट्रेसमेंट मतलब रिवर्सल का सिस्टम सीखा, अभी चेंज इन मोमेंटम का भी सीख रहे हो। अभी सभी चीजें धीरे धीरे आप लोग अगर ट्रेड में सभी चीजें दिख रहा है तो उसका प्रोबेबिलिटी थोड़ा सा और ज्यादा हाई हो जाता है। अभी हम लोग क्या वेट करेंगे, 1800 के ऊपर एक कैंडल क्लोजिंग होना चाहिए। अगर ग्रीन कलर का कैंडल 1800 के ऊपर क्लोज करता है, इसके ऊपर हम लोग बाई करेंगे। आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आ गया। अभी लोग, बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस में होंगे, हाँ अभी ये तीन स्टॉक के अंदर है, जब हम लोग को मिल जाएगा हम लोग ट्रेड ले लेंगे। एक लाख का हम, हमारे पास कैपिटल है, हम लोग पचास साठ हज़ार का इसके अंदर इन्वेस्ट कर देते हैं। हमेशा एक पॉइंट ध्यान में रखो, हर एक ट्रेड के पीछे, कल भी मैंने आपको बताया था, स्टॉप लॉसेस हिट होने वाले हैं। इसके लिए मैंने आपको तीन ट्रेड दिया सो दैट आपको समझ में आए। तीन ट्रेड के अंदर हो सकता है एक ट्रेड में एस एल हिट हो, हो सकता है तीनों ट्रेड चल जाए, हो सकता है दो ट्रेड एस एल हिट हो, एक ट्रेड चले। तो इसके लिए आपको हमेशा रेडी रहना है कि नहीं ये एस एल हिट होने वाला है, तब आपका सिस्टम रेडी है, money मैनेजमेंट psychology फिर आ जाएगा। अगर आपका money मैनेजमेंट रेडी नहीं है, psychology रेडी नहीं है, इसके लिए बार बार मैं psychology money मैनेजमेंट के ऊपर स्ट्रेस करता रहता हूँ, क्योंकि जितना अच्छा सेटअप हो आप कभी पैसा नहीं बना सकते अगर आपका पोजीशन साइजिंग money मैनेजमेंट सही नहीं है। तो आपको करना क्या है, आने वाले टाइम में मैं एग्जैक्ट आपको बताऊंगा किस तरीके से आप ट्रेड कर सकते हो। स्लो एंड स्टडी लर्निंग करेंगे हम लोग, डोंट वरी। अभी आप लोगों को बस मैं आइडिया दे रहा हूँ। लास्ट टाइम भी अगर हम लोग देखेंगे सिमिलर यहाँ पे एक अच्छा ब्रेकआउट दिया था, इसी लेवल के आसपास हम लोग बाई करेंगे। नो डाउट ये आया नीचे सेम लेवल पे रिएक्ट करके ग्रीन कलर का कैंडल तो बनाया, लेकिन ये वन इस टू टू का प्रॉफिट नहीं दिया, इसने एसएल हिट किया। तो ये कंडीशन आपका कोई भी स्टॉक के अंदर हो सकता है, इसके लिए आप ज़्यादा क्वांटिटी में ट्रेड मत करो, स्लो एंड स्टडी सीखो। And one more important point, बहुत सारे लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे सर फायर्स के अंदर बास्केट ऑर्डर कब आएगा। ये जो टर्मिनल में यूज कर रहा हूँ फायर्स के अंदर है, अगर आप लोग देख रहे होंगे बास्केट ऑर्डर का फीचर्स यहाँ पे आ चुका है। बहुत सारे लोग इसको रिक्वेस्ट कर रहे थे, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ये टेक्नोलॉजी वाइज बहुत सारे अपफ्रंट काम कर रहे हैं। और आपका अकाउंट ओपनिंग का फीस हो गया, और इसी मंथ के अंदर अगर, अगर आप लोग अकाउंट खोलते हो तो आपको एनुअल मेंटेनेंस जिंदगी भर देना नहीं पड़ेगा। आई थिंक फॉर एवर ये जीरो होने वाला है। तो आपका अकाउंट कॉस्ट ओपनिंग फीस भी जीरो है, एनुअल मेंटेनेंस भी जीरो है। तो इसको मेंटेन करने के लिए आपको पैसा लगेगा नहीं। क्या पता इन फ्यूचर इन लोग आल्गो के ऊपर भी बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, तो बहुत सारे पॉइंट आ सकते हैं। तो उस टाइम पे आपको पे करके अकाउंट खोलना ना पड़े, या फिर आपको एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस पे ना करना पड़े। अगर आपको अकाउंट खोलना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप खोल सकते हो, बस खोल के रख लो। इन फ्यूचर जब धीरे धीरे इन लोग का प्लेटफॉर्म स्ट्रांग होगा, क्योंकि बैक, बैक टेस्ट और सॉरी बास्केट ऑर्डर हो गया, ऑप्शन चेन हो गया, बहुत सारे अच्छे अच्छे फीचर्स इसके ऊपर भी मैंने इन डिटेल्स में वीडियो बनाया है, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में सॉरी एंड स्क्रीन में डाल दूंगा, तो आपको ईजी रहेगा देखने के लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट फीचर्स है इसके अंदर। अगर अकाउंट खोलना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग अकाउंट खोल सकते हो, लेकिन ये इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं था, पॉइंट इंपॉर्टेंट ये था, ये तीन स्टॉक को आप आइडेंटिफाई अगर आप किए थे वेल एंड गुड, इसको अभी आप लोग ट्रैक करो, मैं भी खुद ट्रैक कर रहा हूँ सो that आप लोगों को लर्निंग के साथ इन फ्यूचर आपको कॉन्फिडेंस थोड़ा थोड़ा बढ़ता रहे मार्केट कैसे काम करता है। अभी के लिए इतना ही, वीडियो अच्छा लगा तो डेफिनेटली लाइक एंड शेयर करना फ्रेंड्स, थैंक यू.